नमस्ते, मेरा नाम है हिरणेश्वर पांडे और मैं हूं दक्षिण कोरिया का निवासी। हमारे चैनल Korea Ka Lala में आपका स्वागत है। तो मेरे हिरण के आंदोलनकारियों, मुझे पता है कि आप जहां भी होंगे अच्छे होंगे, उम्मीद के किरण में होंगे और जो भी होंगे अच्छे ही होंगे। यानी कि मैं इतना अच्छा नहीं हूं क्योंकि मेरी आवाज़ से आपको पता लग रहा होगा कि कोरिया में ना आजकल मौसम इतने प्रकार से बदल रहा है कि कभी गर्मी होती है, कभी सर्दी होती है, तो कभी ना बारिश होती है। यूँ अच्छा हुआ कि बर्फ़ को छोड़ दी। तो इस तरह के मौसम के परिवर्तन के चलते मेरे गले से जो आवाज़ बैठी हुई आवाज़ आ रही है ना, मैं आप लोगों के जानकारी के खातिर सिर्फ आप लोगों के लिए इस दबी हुई आवाज़ में भी वीडियो बना रहा हूँ। हाँ खैर चलो जो भी हो, आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसे दिलचस्प मुद्दे पर बात करने जा रहा हूं कि अगर आप भारत के निवासी हैं, चाहे कहीं पर भी रहते हो, चाहे आप लड़की हो या लड़के, या आप स्टूडेंट हो या अडल्ट, अगर आप भारत में रहते तो इसके बारे में एक बार तो सुना ही होगा। और ये सेम चीज़ें यानी कि सेम टू सेम मामला आजकल कोरिया में भी देखने को सामने आ रहा है। इसलिए अगर आप कहीं से भी, मतलब चाहे आप इंडिया से भी, नेपाल से भी, कहीं से भी कोरिया आ रहे हो, तो इस बात पर विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी हिरण के। तो ये हिस्सा नहीं आएगा क्योंकि मुझे पता है कि उसकी वजह से मेरा वीडियो बिगड़ रहा है। तो देखो, अगर आप इंडिया में रहते हैं तो कुछ साल पहले जब फेसबुक भारत में लॉन्च हुआ था तो उसी के साथ साथ शुरू हुए एक ऐसे छोटे मोटे प्यारे से स्कैम के बारे में जरूर सुना होगा जिसको एंजल प्रिया स्कीम के नाम से जानते हैं। यानी कि एंजल प्रिया स्कीम कुछ ऐसा स्कीम है कि फेसबुक पे एक लोंडा या फिर हो सकता है कोई कोई लड़की हो या फिर जनरली एक लोंडा अपनी लड़की का फोटो लगाकर उसका फोटो बिना, यानी कि उसकी डीपी भी हमेशा फिक्स होती है। मेरे को आज तक एक बात समझ में नहीं आई कि ऐसा स्कैम करने वालों को उस फोटो के अलावा कोई और फोटो नहीं मिला कि एक बार एक फोटो को बार बार दोहरा रहे हैं दोहरा रहे हैं कि एक लड़की यानी कि जिसकी आंखें शायद छोटी है और वो चश्मा पहने हुए होता है और उसके पीछे का बैकग्राउंड ब्लर है और फिर उसकी जो बाल होते हैं ना, उसके बाल बहुत ही ज्यादा स्ट्रेट है और वो ऐसे निठाश ऐसे अपने चेहरे के अभिव्यक्ति के साथ अपने लोगों को निहार रही है और फिर उस फोटो को लगाकर वो रैंडम लोगों को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजकर उन रैंडम लोगों के साथ चैट करना शुरू कर देता है। और वहां पे लोंडे यानी कि कई ठर के लोंडे ऐसे होते हैं जो उसके बहकावे में आकर उसके एंजल प्रिया के नाम पर या तो तीस रुपए के या तो फिर तीन सौ रुपए के, यहां तक कि एक हजार से भी ज्यादा पैसों के मोबाइल का रिचार्ज करा दिया या फिर उसके अकाउंट में पैसे भेज दिए वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ कर दिया। और फिर बाद में जाके न्यूज में भी सामने आ गया कि एक्चुअली एंजल प्रिया के नाम से लोगों से जो रिचार्ज मांगती थी, लोगों से जो पैसे मांगती थी, लोगों से जो रोकड़ा मांगती थी, वो एक्चुअली लड़की नहीं लड़का ही है जो लड़कियों का फोटो चुरा कर लड़कों से मीठी मीठी बातें करके उनको अपने बहकावे में बहकाता है। ठीक सेम स्कैम कोरिया में भी हो रहा है। तो मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो विशेष रूप से इसलिए बना रहा हूं कि इस कोरिया में हो रहा है इस स्कैम का ना शिकार कोई भी हो सकता है, लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, बूढ़ा भी हो सकता है और यहाँ तक कि कोरिया में रहने वाले विदेश नागरिक भी हो सकते हैं। यानी कि कुछ साल पहले की बात है कि कोरिया में रहने वाले इंडियन नागरिक भी खुद इस स्कैम का शिकार हुआ है। और कुछ दिन पहले सामने आए कि दो दो ऐसे मामले सामने आए हैं कि एक जवान लड़की जो कि टिंडर जैसे इंटरनेट ऐप पे जिस लड़के से मिली, वो लड़का उस लड़की को शादी करने का झांसा देने लगा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, हम दोनों साथ में मिलकर एक बेहतरीन फ्यूचर बना सकते हैं। अबे भग भोसड़ी के, अरे जब एक दूसरे का चेहरा भी नहीं देखे हो तो साथ में मिलकर फ्यूचर बनाने की बात करते हो। और यहाँ तक कि हम जिस शख्स को पाँच साल से जानते हैं, पाँच साल से देख रहे हैं, उसके साथ भी यहाँ हमारी वो फ्यूचर बनाने में हमारी तो आटे चली जा रही है। और फिर यहाँ पे लोग चेहरे देखे बिना उस नेट के उस पार वाले बंदे से, जो पता नहीं कि उसके लिंग का भी पता नहीं कि लड़का बात कर रहा है या फिर लड़की बात कर रही है, इसका भी कुछ पता नहीं चलता, ओकरा से बात कर रहे हैं और फिर ओकरा के झांसे में आकर ये लोग अपने पैसे, यानी कि कोरिया में क्या होता है ना कि पैसों का जो अमाउंट होता है, यानी कि वो धोखा दिए जाने वाले पैसे का अमाउंट होता है, इंडिया जैसे पांच सौ रुपए, हजार रुपए, दो हजार रुपए इतना प्यारा नहीं होता। यहाँ पे शादी का जो मिनिमम जो अकाउंट होता है ना, यानी कि जो मिनिमम अमाउंट है एक लाख इंडियन रुपए से शुरू होता है। और यहां तक कि यहां तक सुनने के बाद भी अगर जिसने एक लाख रुपए उसके झांसे में आकर भेज दिया ना, तो कोरिया के लोगों का यही कहना है कि अरे तुमने सिर्फ एक लाख भेजा, मैंने तो पांच लाख भेज दिए। अबे तुमने तो सिर्फ पांच लाख भेजा, मैंने तो दस लाख भेज दिए उसके झांसे में आके। और बाद में जाकर पता चला कि ये एक्चुअली गिरोह है जो कि लड़कियों से मीठी मीठी बातें करके उनको शादी का झांसा देकर उनसे पैसे ऐंठते हैं और फिर पैसे लेने के बाद वो अंडरग्राउंड हो जाते हैं और यहां तक कि कोरिया के बाहर चले जाते हैं, जिसकी वजह से उनको पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाता है। सेम चीजें लड़कों के साथ भी हो सकता है। लड़कों को जैसे कि इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे या फिर कोरिया में चलने वाले डेटिंग ऐप के माध्यम से लड़की का प्रपोजल आता है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, भाई तुम्हारी शक्ल देखो बहुत ही ज्यादा हैंडसम है। हो सकता है कि इस स्कैम में ना ज्यादातर वही लोग फंसते होंगे जो अपने देश में शायद, यानी कि जो वहां पे, यानी कि क्या बोलते हैं, नॉर्मल जिंदगी में अपने देश में ज्यादातर लड़कियों से नहीं मिले होंगे। क्योंकि जैसे मुझे अपनी शक्ल का अंदाजा है, मुझे पता है कि कोई भी लड़की मेरी, मेरे पास आकर इस तरह की बातें बोल ही नहीं सकती। मुझे इस बात का बहुत ही अच्छे से अंदाजा है, जिसकी वजह से मैं तो शायद इस स्कैम में फंसूंगा नहीं। लेकिन कई लोग जो होते हैं ना, कई लोंडों का दिल तो बहुत नाजुक होता है। अगर लड़की कुछ मीठी मीठी बातें कहते तो झट से, यानी कि उनका दिल पिघलने में एक सेकंड से भी कम समय लगता है। और फिर बाद में जाकर जब उन दोनों की बातें आगे बढ़ती है तो वो लड़कियां, यानी कि सो कॉल्ड लड़कियां एक्चुअली है तो लड़के, क्योंकि लड़के ही लड़कियों का फेक, फेक फोटो डालकर वो क्या बोलते हैं, स्कैम करते हैं। और फिर उसके बाद क्या होता है कि उन लड़कों से सेम बातें कहते हुए पैसे मांगते हुए नजर आते कि बेबी मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, लेकिन अभी क्या है ना कि मैं कर्ज में डूबी हुई हूँ। अगर तुम सच्ची में मेरे से प्यार करते हो तो क्या मेरे अकाउंट में, मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा, सिर्फ 10 लाख रुपए भेज सकते हो? ओह, शादी करने के लिए 10 लाख? तो वो लोन ने पता है ये बातें सुन के क्या करते हैं, अपने अकाउंट से 10 लाख सीधे उस दूसरे लड़के के नाम पर ट्रांसफर कर देते हैं जिसकी शक्ल तक आज तक उन्होंने लाइफ में नहीं देखी। और फिर समझो उस लड़के को अगर 10 लाख रुपए सही सलामत मिल गए तो फिर बाद में यो कहते हुए दोबारा पैसे मांगते हुए नजर आते हैं कि बेबी तुमने 10 लाख रुपए दे दिए, मुझे बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन उससे मेरा कर्ज तो चुक गया, लेकिन हमारी शादी का खर्च का क्या होगा? बेबी देखो अभी मैं ना वेडिंग हॉल की बुकिंग कर रही हूँ, तो अगर तुमको मुझ पे भरोसा है तो वेडिंग हॉल के बुकिंग के लिए मुझे 50 लाख और चाहिए। मैं पैसे मिलते ही तेरे को वो वेडिंग हॉल का कार्ड और हमारा जो शादी कार्ड जो छपे हैं वो भेज दूंगा। ये बातें कहते हुए नजर आते हैं और फिर लौंडे भी यहां पे सुनने के बाद फिर पिघल जाते हैं और फिर अपने 50 लाख रुपए भेज देते हैं। और फिर उसके बाद क्या होता है, लौंडा गायब। जाहिर सी बात है कि उसका फेक फोटो, उसकी जानकारी, उसकी व्यक्तिगत जानकारी और यहाँ तक कि उसकी मौजूदगी तक बाद में पुलिस जांच में पता चला कि सब कुछ झूठ निकला और उनमें से कुछ लड़के पकड़े भी गए। उन पे यह आरोप लगा है कि अपने पैसे के लिए, यानी कि लोगों से पैसे ऐंठने के लिए भोले भाले लड़कों से वो लड़कियों का फोटो लगाकर वो लोग स्कैम करते थे और फिर लड़कियों से पैसे ऐंठने के लिए वो लोग हैंडसम लड़कों का फोटो लगाकर लड़कियों से ऐसे मीठी मीठी बातें करके उनसे, यानी कि कम से कम तो 1 लाख से, कईयों से तो 10 लाख या फिर कईयों से तो 70 लाख रुपए से भी ज़्यादा पैसे ऐंठने के उनके ऊपर आरोप है। तो आज के इस वीडियो में ना मैं संक्षिप्त में आप लोगों को बस यही बताना चाहता हूँ कि कोरिया में या फिर इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, कहीं पर भी, हाँ वैसे यह बात इंडिया में भी लागू होती है कि अगर आप नॉर्मल इंसान हो और फिर अचानक से बहुत ही हैंडसम लड़का या फिर बहुत ही सुंदर लड़की आपको अचानक फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजती है ना, तो सबसे पहले आपको उस पर संदेह करना चाहिए। संदेह करना चाहिए सही में कि वो आपको नहीं जानती और फिर आप उसको नहीं जानते, दोनों के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, तो वो आपके बारे में कैसे जाने और फिर फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजने के पीछे मकसद क्या हो सकता है, क्या मकसद हो सकता है, एक बार सोचने की बात है। और फिर चलो ठीक है, फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करने के बाद भी अगर वो आपसे बात करके कुछ पैसे जैसे बेहुदा चीजों की मांगे कर रही है तो उसको सीधे ब्लॉक करना चाहिए। यानी कि तब भी तो मैं कहता हूं कि भाई इंस्टाग्राम छोड़ दो, उसमें कुछ नहीं रखा है सोशल मीडिया में, उसमें सिर्फ अपना दिमाग खराब होता है। और वो छोड़कर यूट्यूब पे आ जाओ, मतलब यूट्यूब पे अच्छे वीडियो मिलते हैं, अच्छी जानकारी मिलती है, लेकिन इंस्टाग्राम के माध्यम से मतलब आज तक किसी का भला हुआ हो मैंने तो आज तक नहीं देखा। तो बस यार आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं आप लोगों को इस एक वीडियो के माध्यम से एक जानकारी मिल गई होगी। कुछ लोग ये पूछेंगे कि कितने लोग इस स्कैम में फंसे कि मैं फालतू वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन हाँ अगर मेरे वीडियो देखने से कोई एक बंदा भी इस तरह के स्कैम से अवेयर हो जाता है और उससे बच जाता है ना, तो मेरा फर्ज पूरा हो जाएगा। मैं वापस आऊंगा और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक क्या करना है, सावधान रहना, सुरक्षित रहना है, सीखे को सबक सबको। जय साउथ कोरिया, जय हिंद।